नमस्कार अज इस विश्य में आपसे बात करूँगा और भी राशी रतनों के विश्य में कुछ इंट्रेस्टिंग बात आपको बताऊंगा लेकिन इससे पहले मैं बात को आगे बढ़ाऊं मैं आपको बता दूए आप जोतिस के द्वारा अपनी समस्त प्रकार की समश्याओं का समधा चाहते हैं या आप अच्छी स्रेणी के राशी रतन खरीदना चाहते हैं तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं मेरा फोन नंबर मेरा वोटसप नंबर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं तो चलिए साथियों विश्य में आगे बढ़ते हैं एक बात मैं बहुत इसपश्ट कर देना चाहता हूं जिस ग्रह की अंगोठी है उसी दिन पहनी जाती है नीलम सनिवार को पन्ना बुदुवार को मूंगा मंगलवार को लेकिन करशन पक्स में अंधेर के दिनों में हम अंगोठी पहने या नहीं पहने इसका उत्तर यह है रतन सास्त्र जोतिस सास्त्र कहता है कि राशी रतनों की अंगुठिया धारन करने में शुकलपक्स या क्रस्नपक्स का विचार नहीं किया जाता अर्थात महीने के महीने आप रतन धारन कर सकते हैं बशरते जिस ग्रह का आप रतन पहनते हैं वही दिन होना चाहिए जिसे मानिक रविवार के दिन, मौती सौंबार के दिन, मुंगा मंगलवार के दिन, पन्ना बुधवार के दिन, पुखराज ब्रहिस्पतिवार के दिन, हीराया ओपर शुकरवार को और शनिवार को नीलम, अब बचे गोमेद और लैसुनिया ये सनिवार और बुधवार दोन आना गया है चुकि उस दिन जो वार होता है उसी वार की होरा होती है जैसे आज रविवार है और हमको मानी के पहनना है तो सूरिय उदैसे लेकर एक घंटे बाद तक सूरिय की होरा रहेगी दिन में सूरिय की होरा 24 गंटे में तीन बार आती है तो जो रतन आप पहनो उस ग्र रतन नहीं पहन पाए, फिर पूरा दिन आपको रतन पहनना है, कोई भी टाइम, तो उसमें यदि आप जोतिस के जानकार है, या कोई जोतिसी आपके पास है, तो लगन में कौन-कौन से ग्रह शुब है, कौन-कौन से ग्रह शुब नहीं है, इसका विचार भी कर लेना सेकिंड बात यह साथियों की पूरे विधी विधान से रतन पहनना चाहिए, और जिस ग्रह का आप रतन पहनों, उस ग्रह का, अगर आप कम से कम ग्यारा सो मंत्र भी जाप कर सके, तो यह आपके लिए पलस पॉइंट होगा, रतन पहनने के उपरांत आपको गरीब आदमिय साथियों को आवश्चकता जिनको है, उनको भोजन जरूर कराएं, कुछ दानपुन अवस्चकरें, ऐसा करने से आपका रतन एक तरह से एक्टिव हो जाता है, साथियों आपका रतन टूटा-फूटा नहीं होना चाहिए, उसमें स्क्रेच नहीं होना चाहिए, उसमें शक्ता होती है, साथ इसाथ में जिस रतन के साथ जो मैटल शास्त्र ने विधान किया है, उसी मैटल में उस रतन की अंगूठी बनी होगी, तब ही आपको लाब करेगा, जैसे मानिक पहन सकते हैं आप तांबे में, मोती चांदी में, मुंगा तांबे में और सोने में, पन्ना अश्टदातु, सोना और चांदी में धारन किया जा सकता है, जो रतन की, जो मैटल है, उसी में धारन करना चाहिए, मैं कामना करता हूँ, आज की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, वीडियो को लाइक करे, सेयर करे, और चैनल को करे, सब्सक्राइब मिलते रहेंगे, ऐसी ही शानदार जानकारी होगी,